आप सभी के स्वागत है हमारे एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो पे तो वैल कि जो आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही खास होने वाला है उन लोगों के लिए जिनके पास 4GB RAM है और 500 बाराम भी ग्राफिक कार्ड है और एक मिड रेंज वाला प्रोसेसर है तो अगर अगर आप अपने PCI Laptop पे कुछ अच्छे ओपन वर्ल गेम खेलना चाहते हैं जिनके ग्राफिक्स क्वालिटी काफी हाई हूं तो बेल गाइस ये वीडियो खास कर आप लोगों के लिए होने मैं इस वीडियो पे आपके लिए कुछ ऐसे दस गेम लेका हैं जो कि आपके अगर आपके अपने ग्राफिक कार्ड में अराम से चल जाएंगे अगर आप इन कोई भी आपको गेम अगर इंस्टाल करना तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में वहां से आप जाके इंस्टाल ख़र सकते हैं और एक दोस्तों कि आपके प्यारे दोस्तों या आपने स्क्रोल कर इस वीडियो को देखी लिया है तो भाई एक लाइक एक शेयर सब्सक्राइब करके जरूर जाना तो बिना टाइम वेस्ट के चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस लिस्ट में मारा सबसे पहला गेम निकाल गया था उस गेम का नाम है एक्समैन ओरिजिन वोलवरी एक आप इसे PlayStation 2, PlayStation 3, Xbox 360 और अपने PC प्लाटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरीका से खेल सकते हो गेम को रिलीस किया गया था फर्स्ट में 2009 को मोट के बात करें तो भाईया गेम में आपको सिंगल प्लेयर का एक्स्पिरिंस देखने को मिलने वाला है इस टोरी रेन की बात करें है एक काल कोटरी में जहांपर हमारा में केरेक्टर एंड उसके भाई को आपकर खै़ करकर lying PU रहता है से मारा गेम का में रहता है और तो सब लोगों में क्या है कि बइशा इसा चूर्ग निकल जाती है वैलगा गैस वोलवरीन हो एक हम एरे पास ऐसे कुछ नेश्र但 हम काम करो तो मैं तुम्हें इस काल कोटरी से बहार निकाल दूंगा फानली वो दुनों एगरी करते हैं विलियम स्ट्राइकर की बात से कि भाया अपने को इस काल कोटरी में अपना जो भी जिंदीगी नहीं लिपाना है तो उसके साथ वो हाथ मिला लेते हैं वो स्ट्राइकर के से तींव का नाम रहता है उस तीम का नाम रहता है तीम-EKTS में काफी सरे और भी लोग शामिल रहते हैं हमारा मेन करेक्टर रहता है भाईया आपको जो कुछ भी लेना आप मेरे से ले लो बट मेरे को छोड़ दो बट यहां पर गाउवलों कहता है हमें तुम्हारे हीरो में कोई इंटरेस्ट ने हमें चाहिए एड्मेंटियम पत्थर कहां से है तब डायमंड मंचन बोलता है कि यहीं पासी के गाउव बट गाउवलों के कुछ लोगों ने हमें यह पत्थर दिया हमें को जो किев एड्मेंडियम पासी मुने पूल यहां से मिलnya है और कहां मिलेगा तो दा हुआए計 क्या होता है कि विल्यम 스ाइकर अपने लोगों से कहता है कि इन गाउवलों को मार दो स्ट्राइकर अपने लोगों से कहता है कि इन गाउंवालों को मार दो तो वुलवरीन इसके सक्त खिलाफ रहता है और वुलवरीन उसको बोलता है कि मैं तुम्हें मानने नहीं दोंगा तो इससे क्या करता है अब यहां पर क्या होता है कि वुलवरीन टीम एक्स को यहां से ली अब विल्यम स्ट्राइकर क्या करता है कि उसके वहाँ पर वाइफ को उसे वो मार देता है तो वुल्वरीन को लगता है कि विल्यम स्ट्राइकर ही मेरी वाइफ को मारा है जिस पत्थर के लिए अफरीका गया था उसको भरबूर मात्रम में मिल चुका था जिसका नाम एड्मेंटियम था तो बेसिकली इड्मेंटियम को बुल्वरी के अंदर इंसर्ट करता है और वुल्वरीन को काफी पारफुल बना देता है यहां पर जैसी वुल्वरीन के अपने आपको आजाद करता है और वहां से हट जाता है तो यहां पर जो एजेंट जीरू रहता है वह वुल्वरीन को यहां पर खोच के वहां पर वुल्वरीन को मानने के लिए सूचता है पट वुल्वरीन के पास काफी सारे ऐसे पावर्स आ चुके थे तो यहां पर आप साथ ही साथ दुस्तों गेम ग्राफिक्स कॉलिटी काफी हो समय है आपको जरूर से इस गेम को एक ट्राइ करना चाहिए और इस गेम को सिस्टम रिक्वारमेंट है वह भी काफी करम है चार्ज वी वाले PCI लाप टॉप गेम अराम से मखन जैसे चलेगा कि बात करें तो कोई भी निटी एल सफेस की बात करें तो भाया सब्सकिक्राय लगना इस गेम को सेट्ल करने के लिए खेलना चाहते हैं यह आपके लिए काफी आइसम गहिने वाला है यह को पबिश किया गया psychiatric-arch जी सब्दोक्च और कंके डारा एंड मंजें की मोड कि बात करें तो ए एंड मैं अ castsति भीएっ Haada, FIFA में इस झेलख कमप्रीट करें और इस आपको मिसना को चाहले पर डेकने मुल your time तकब हमें और मीशनीद भàiस करना भाद ऊपको यहाँ आप करने को बड़ा офड़ों सकते हैं, city को explore कर सकते हैं, सारी साथ इस गेम का graphics quality काफी OP है, और इस गेम को system requirement है, यहाँ पर में reveal कर देना चाहता हूं, RAM की बात करें, तो भाहिया, मातर 2 GB होना चाहिए, ग्राफिक कार्स की बात करें, तो मातर 500 बार अभी रीड है, प्रोसेसर की बात करें, तो भाहिया, डूवल कोर में के मराम से चल जाएगा, space की बात करें, तो भाहिया, 5 GB के असपा space खाल रखना इस गेम को stall करने के लिए, और अगर आप इस गेम को stall करना चाहते हैं, तो link है, description में जाके install कर सकते हैं, तो वाल काईस, पढ़ते हैं, हमारे थर्ड गेम के ऊपर, थर्ड गेम निकल के आता है, उस गेम का नामें GTA 4 है, GTA 4 है का आपका action adventure, open world video game है, जिसे डबल अप के आगया, रॉक स्टार नॉर्थन के द्वारा, और इसे पब्लिश के आगया है, रॉक स्टार गेम के द्वारा, बेसिकली ये गेम आपके सभी platform के लिए, काफी आसानी तरीका से उपलब्द हो जाता है, PlayStation 3, Xbox 360, और अपनी PC platform के लिए, काफी आसानी तरीका से कहल सकते हो, मोट की बात करें तो भाहिया, यहां पर आपको सिंगल प्लेयर भी देखने को मिल जाता है, मल्टी प्लेयर भी खेल सकते है, एंड गेम की बात करें तो स्टूरीलान लाइन मिशन गेम है, यहाँ पर आपको काफी OP storyline देखने को मिलता है यहाँ पर आपको map देखने को मिल जाता है टोटली open world game है दोस्तों यहाँ पर आप हर एक वो चीज़ कर सकते हैं जो कि आप एक open world में कर सकते हैं कार चला सकते हो, मुका मुकी कर सकते हो इस game का मेरे को सबसे अच्छा चीज़ लगता है कि यहाँ पर आपको काफी interesting mission देखने को मिल जाते है गेम की graphics quality की बात करें तो भाइया काफी OP यहाँ पर आपको graphics quality देखने को मिल जाता है और game की system requirement है वो यहाँ पर मेरे बिल कर देना चाहता हूँ जो रेम की बात करें तो बहिया मात्र 2GB होना चाहिए ग्राफिक आट की बात करें तो मात्र 512 अज्थिन प्रोसेसर की बात करें तो ड्यूबल और ग्रम तरीका से चल लाएगा आप इसे प्लेशेशन प्लेटफॉर्म के लिए अपते PC प्लेटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरिकाल से खेल सकती हो गेम की रिलीस देट के बात करतो बहाँ गेम 1st December 2015 को रिलीस किया गया था णी ऊपषब कि बहाँ गेम सिंगल प्लेयर है गेम की स्टोडी लैंड की बहाँ गेम स्टार्ट होता है यह चलिवान रिघम से जो कि अपनी फ्रेंड मारियो की हल्फ करने मेडीसी पे जाता है इसल जाता है क्योंकि वहाँ पर एक Dira Velo नाम का एक जनरल लीडर रहता है जो कि मेडिसी में इसी को कैप्चर करके रखता है यार मतलब वहाँ पर तबाही हुआ ही करते रहता है मतलब काफी बुरा आदमी Dira Velo रहता है और Rebels जो कि एक संगठन और Riko मिलके Dira Velo को मेडिसी से निकालना चाहता है अदरत कर Dima से मिलता है और Dima एक साइंटिस्ट रहती है और Rebels की Head Officer रहती है Mario बोलता है कि कैसे हम Dira Velo से लड़ सकते है तो यहाँ पर Riko बोलता है कि हमें अपना एक Forge बनाना पड़ेगा और यहाँ की लोगों को बताना पड़ेगा कि आप Dira Velo से लड़ सकते है तो यहाँ पर आप Main Story स्टार्थ होता है Riko अपना एक आर्मी बनाता है तो ओपन वर्ड एक्सपीनेस देखने को मिलने वाला दोस्तों यहाँ पर आप हर इक चीज कर सकते हैं जो कि आप एक के लिए अगर इस गेम को स्टॉल करना चाहते है तो लिंक है भाहिया डिस्क्रिप्शन में क्यों वेट कर जागा इंस्टॉल कल तो बढ़ते हैं हमारे फिप्थ गेम के ऊपर फिप्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है बैटल फेल्ट्री एक फर्स परसेंग शुटिं इनफैक्ट अपने प्लाटफॉर्म के लिए काफी असरें तरिकात से खेल सकते हो इस देट की बात करें तो बहिया गेम रिलीज वह था 28th October 2011 को गेम की मोड की बात करें तो बहिया गेम आप मल्टि प्लेयर भी खेल सकते हो यहां पर आप सिंगल प्लेयर भी खेल सेखेंगे गेम की स्टोडी यािं की बात करें एक मिलिटरी स्टोडर का डोल प्लेय करता है जो की उस मिलिटरी से बेलॉंग करताए है और उसका जो पहला मिशन रहता है वो इरान पर रहता है और इनमी के बेस को डिस्ट्रॉइ करने रहता है और वहां से एनमी को वहां से आपको हटाना पड़ता है तो basically यह गेम काफी ओपी है दोस्तों यहां पर आपको पूरा open world view देखने को मिलने वाला प्री amazing interesting story line देखने को मिलने वाला और काफी ओपी इस गेम का graphics quality है और इस गेम में basically आप अलग-अलग city के country में आप travel करोगे एंड वहां पर आप जाके एनेमी के बेस को वहां पर डिस्ट्रॉई करोगी जो भी आपको missions दिये जाएंगे एंड बिसिकली इसी की ऊपर गेम डबलप है दोस्तो एंड इस गेम को जो system requirement है ओ यहां पर रिविल कर देना चाहता हूं तो बलके इस RAM की बात करें तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में जाके आप स्टॉल कर सकते हैं तो वेलके इस बढ़ते हैं हमारे इस गेम के ऊपर कि जो बहुत सिक्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है डाइंग लाइट एंड दोस्तो डाइंग लाइट एक आपका एक्शन एडवेंचर सर्वाइरवर हॉरर ओपन वर्ड वीडियो गेम में जिससे डबल अप किया गया है टेक लैंड के दौरा एंड इससे पब्लिच किया गया वर्नर ब्रॉस के दौरा लिए ये गेम आपके सभी प्लाटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरीका से उपलप कि बात करें तो भाईया डेम यहां पर आपको सिंगल प्लेट है मल्टि प्लेट भी मिलता है यगेम की बात करें तो भाईया पाइन लाइट की स्टोरी स्टाय होती है Хरान के एक सिटी पह जहाँ पर जहां पर Dave ऊहां पर唯स्ट नाइन डी पर संट पॉप पॉप कॉपिलेशन जो रहती है वो एक वाइरश के इन फचाने के बाद उड़ चाने के बाद वो एक क्वारेंटी Exodus में ऑब डील हो जाती है अगर किसी यूमन्स को काटते तो भाई वो भी मिटेट हो के जॉंभी बन जाते है ध्याम की डिफेंस मिनिस्ट्री रहते है वो हरान को यह डर रहता है कि भाहिया वह फाइल अगर पुब्लिकली हो गई तो हमें बहुती ज्यादा नुकसान होगा अपना रेपूटेशन की एज़ी की तैसी होगा क्या डिसाइड करती है गवर्मेंट एक अंडरकवर कॉप को हायर करती जिसका नाम कायल क्रें रहता है मिशन दिया जाता है कि आप कदिर सुलेमान को आप पकड़ो और वो जितने भी फाइल से ने वापस लेक्या हो तो यहां से आपका जो में स्टूरी दोस्तों स्टार्ट होता है एक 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 अडवेंचिर ओपन वर्ल्ड प्लस हॉरर गेम खेलना चाहते है तो भाही डाइंग लाइट सिर्फ आप ही के लिए बना हुआ है इस ग्राफिक वाएटी काफी ओपी है एक स्टम यहां को यहां पर मुडिक 2020 करते है और बात करें न में रचाहताँ तो बढ़क वर्लेंट ना चाहता हैं तो बढ़क करते हैं श म Wijं प्रसेसर की बात करें उत तो बात करें न संदल ऌवी में घंतल गर सेएंगा सेफिट की जाता है उस गेम का नाय में क्राइसस तू आपका एक फर्स परसेंट चुटिंग ओपेंड वीडियो गेम है जिसे डेवलर के क्रिटिक के दुवारा एंड इसे पब्लिश किया गया आज चाल सकते हो मोड की बात करें दोस्तों यहाँ पर आपको single player भी देखने को मिल जाता है multiplair भी देखने को बिल जाता है सारे सभ गेम की बात करें तो भाईया स्टार्ट होता है और पर आपको पुड़ा open world view देखने को experience देखने को मिल जाता है साय-साद गेम की ग्राफिक्स कोलेटी की बात करें तो बहुत काफी यहां पर आप वो ग्राफिकस देखने को मिल जाता है स्टम requirement है वो भी कोई जादा निए तो भाईः इस गेम की बात करें तो बहुत बया स्रिफ मातर 2 GB होना चाहिए ग्राफिकी काड्स की बात करें तो minimum 500 फारा में नीडर चंशर की बात करें तो बहिया द्गी की बात करें तो प्र्या माहिए अट Peng прaats को बात करें तो मार्ली निधीम के बात करें तो मच रहां पास बॉमचरी को श्रकलें अट पार भी इसिविए आंधव मैं धुक्रिटि च द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया एक्टिव वीजिन की द्वारा बिसिकली ये गेम आपके सभी प्लाटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरगा से अप्लब्ध है आप इसे इस गेम के मोड की बात करें तो भाई यहां पर एक सोलजर का किरदार लिबाते हो बिसिकली एक पर है उनके बेस को काफी बड़ा है आप अलग अलग country के अलग अलग city में यहां पर आप ट्रैवल करते हो तो काफी अमेजिंग गेम में दूस्तो एक्षिन एडवेंचर शूटिंग गेम में अगर आप इंट्रेस्ट रखते हो तो भाई ये गेम आपके लिए काफी खास होने वाला है इस गेम का ग्राफिक्स कॉलिटी काफी ओपी है जरू से इस गेम को आपको एक बार ट्राइक करना इस गेम को इंट्र अचाहां झाहते है तो लिंक है ट्रेटल देस्कीप्शं वें ज्यकंड घर सकते है ओक बॉलिप herself के दुवारा हम के लिए ये गेम आपके सभी प्लैटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरीका से प्लब्द है आप इसे प्लैशेशन 4, Xbox One और अपने PC प्लैटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरीका से इंस्टॉल कर सकते हो और इस गेम को रिलीस किया गया था 23rd बैटमैन के दुसमन रहते वह गौतम सिटी में कुछ ऐसा वाइर्स इंजेक पर देते लुग को चौडब के च़ले जाते हैं बच जाते हैं तो बस बाछ बैटमैन बैटमैन को क्या करना पड़ता है उन सभी जो भी वाइरस है व्हार्ट को यहां से आपका गेम स्टार्ट हो यहां पर आप हरी चीज़ कर सकते हो जो कि आप एक open world game में करते हो इस game को system requirement हो यहां पर रिबिल कर देना चाहता हूं कि बात करें तो भाईया मातर 4GB होना चाहिए ग्राफिक आट की बात करें तो 1GB लीड है आपका open world action adventure वीडियो गेम है जिसे डबलब के द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया अक्टिवीजन के द्वारा बेसिकली यह गेम आपके सबी प्लाटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरीका से उपलब्द है आप इसे PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360, Xbox One इन फैक्ट अपने iOS और Android अपने PC प्लाटफॉर्म के लिए काफी आसानी तरीका से खेल सकते हो गेम की रिलीस देट की बात करें तो वही यह गेम को रिलीस किया गया था तो May 2, 2014 को अपको मोड की बात करें तो वही यह गेम सिंगल प्लेय राता है जो आपका मेन कारेक्टर रहता है इसका नाम Peter Parker रहता है वह बेसिकली अपने City को प्रोटेट करता है पाइडर मैन के दुसमन रहते है उससे वह City को प्रोटेट करता है तो basically यहां पर आपको मिशन दिये जाते हैं इस गेम को मिशन मेरो काफी पसंदा आता है दोस्तों अगर आप एक अच्छा स्टोरी लाइन मिशन गेम खेलना चाहते है तो भाई ये गेम आपके लिए काफी अमेसिक होने वाला है इस ग्राफिक सुरेटी काफी ओपी है आपको जरूर से इस गेम को एक बाद राइं अच्छाना चाहता है अन्पो जड़ेक की कि बात करें तो भाई है एन एक पार दिर्म को कर दण करना चाहते है अन क्यों है तो लाजग में इंस्टोल कर सकते हो तो विल्केस यही कुछ 10 गेम थे आपके 4G RAM में राम से खेल सकते बिना किसी इशू के I hope दोस्तों कि यह गेमस आपको पसंद आये होंगे and I hope दोस्तों कि यह गेमस आपको पसंद आये and जरूर कमेंट स्रीक्शन में कमेंट करना कि आप कौन सा गेम खेलने वाले हो जरूर करना कि भाई देखो यार इन सभी गेमस को अपने आप 4G RAM और 512 ग्राफिक कार्ट में खेल सकते हो साथ इन में से काफी सारे गेमस आपको ओपन बड देखने को मिल जाते है तो बस दूस्तो आज की वीडियो पसंदा है वीडियो पसंदा है वीडियो को लाइक करो शेर को और सब्सक्राइब करो जो इस तरह को गेम खेलना चाहते है अपने 4G RAM में तब तक लिए मिलता हूं एक और वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखना और अपने परिवार का ख्याल रखना तब तक लिए जय हिंजय भारत